Module 3 lesson number 29, fundamental analysis advance. दोस्तों, अभी हम एक स्टेप और आगे बढ़ने वाले हैं। इन लेसन में हम वैल्यू इन्वेस्टिंग भी कवर करने वाले हैं। आपने अभी तक वैल्यू इन्वेस्टिंग के बारे में सुना होगा या फिर पढ़ा भी होगा, लेकिन ये सीरीज कंप्लीटली डिफरेंट होने वाली है। इस पूरे सेक्शन के बाद हमारा fundamental analysis का कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। पहले हम समझेंगे वैल्यू इन्वेस्टिंग क्या होती है, फिर हम समझेंगे हम आगे क्या सीखने वाले हैं, फिर हम बात करेंगे अभी तक हमने क्या सीखा है। तो चलो इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। What is value investing? समझो टाटा स्टील की आज की शेयर प्राइस 100 रुपीज है और उसका वैल्यूएशन करने के बाद उसकी इंट्रिंसिक प्राइस 150 रुपीज आ रही है, तो वो शेयर हमें 50 रुपीज से कम दाम में मिल रहा है, यानी कि शेयर अंडर वैल्यूड है। वहीं पे टाटा स्टील की शेयर की प्राइस आज 100 रुपीज है और शेयर का वैल्यूएशन करने के बाद पता चलता है कि इस शेयर की प्राइस 80 रुपीज है, तो वो शेयर हमें 20 रुपीज से महंगे दाम पे मिल रहा है, यानी कि शेयर ओवर वैल्यूड है। तो इस केस में हमें टाटा स्टील की प्राइस 80 रुपीज आने तक वेट करना चाहिए। हमने टाटा मोटर्स कंपनी का वैल्यूएशन किया था, तब हमारे शेयर की प्राइस 391 रुपीज आ रही थी और उस वक्त टाटा मोटर्स की करंट मार्केट प्राइस 123 रुपीज चल रही थी, तो वो शेयर 216% से ऊपर जा सकता है, वो हमारा अजम्पशन था और उस वक्त टाटा मोटर्स अंडर वैल्यूड था। तो वैल्यू इन्वेस्टिंग मतलब किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उस स्टॉक की वैल्यू एनालाइज करें। अगर वो स्टॉक कम दाम में मिल रहा है तो उसे हम खरीद सकते हैं और अगर वही स्टॉक हमें महंगे दाम पे मिल रहा है तो हमें वेट करना चाहिए। स्टॉक की प्राइसेस कम ज्यादा होती रहती है, वो कंपनी के परफॉर्मेंस के ऊपर डिपेंड होती है या फिर मार्केट कंडीशन के ऊपर डिपेंड होती है। तो फिर इस सीरीज में हम क्या सीखने वाले वो हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इस कंपनी का नाम है केईआई इंडस्ट्रीज। 2013 में इस कंपनी की शेयर की प्राइस 7 रुपीज थी। आज इस कंपनी की प्राइस 1600 रुपीज है। अगर इस कंपनी के 1000 शेयर्स लिए होते तो उस वक्त हमें 7000 रुपीज इन्वेस्ट करने होते और आज उस 7000 रुपीज की वैल्यू 16 लाख रुपीज होती। इस तरह के स्टॉक्स आपको हर वक्त मार्केट में अवेलेबल मिलते हैं। इसका मतलब आज भी उस तरह के स्टॉक मार्केट में अवेलेबल है जिनकी वैल्यू कम है और फ्यूचर में अच्छा रिटर्न्स दे सकते हैं। लेकिन हमारी नज़र इन सब स्टॉक्स के ऊपर नहीं होती है क्योंकि हमने कभी उस विजन के साथ सोचा ही नहीं होता है। जो आप शॉर्टकट लेके कमाने के बारे में सोच रहे हैं वही आप नॉलेज से कमाने वाले हो। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आपका इनकम कितना है, इंपॉर्टेंट ये है कि आपने इनकम में से कितना सेव करके अच्छे से रिटर्न्स कमाया है।
KEI industries का शेयर 7 रुपीज से 1600 रुपीज तक बढ़ा है। तो ऐसे कंपनीज आपको बहुत मिलेगी। तो कंपनीज ने ऑलरेडी अच्छा रिटर्न दिया है और शायद आपने भी ऐसी बहुत सारी कंपनीज के बारे में सुना होगा, लेकिन ये सारे उन कंपनीज के पास्ट रिटर्न्स थे जो हमें देख के पता चलता है। लेकिन ये सब हमारे लिए सिर्फ नॉलेज के लिए है कि शेयर्स इस तरह से बढ़ सकते हैं। अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि ऐसी कंपनीज कैसे ढूंढे, जैसे कि इस पीरियड में कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और कैसे कंपनी का वैल्यूएशन टेंटेटिव अज्यूम कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए ऐसी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, वो अब हम आगे सीखने वाले हैं। अच्छे वैल्यूएशन वाली कंपनीज कैसे ढूंढ सकते हैं और कम वैल्यूएशन में शेयर्स खरीद के अच्छे वैल्यूएशन में कैसे बेच सकते हैं, वो हम अभी सीखने वाले हैं। अगर ये वैल्यूएशन जैसी टर्मिनोलॉजीज आपको समझ में नहीं आ रही है तो वरी मत करो, पिछले वाले लेसन्स में हमने समझा ही है और नेक्स्ट एक दो लेसन में और एक दो बार वापस से समझाएंगे। अभी हम लोग एक बार रिविजिट करते हैं कि कैसे हमने इस कोर्स को स्टार्ट किया था और कैसे अभी कंटिन्यू कर रहे हैं। हमने fundamental analysis में EIC analysis start किया था, उसमें हमने बेसिक लेसन्स पहले कंप्लीट किए। उसके बाद हम कंपनी एनालिसिस में क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस देखने वाले थे, जिसमें से क्वांटिटेटिव एनालिसिस हमने पहले कंप्लीट किया। अब हम क्वालिटेटिव एनालिसिस देखेंगे, जिसमें हम वैल्यू इन्वेस्टिंग भी कवर कर रहे हैं। क्वालिटेटिव एनालिसिस हमेशा क्वांटिटेटिव एनालिसिस को इन्फ्लुएंस करता है। जैसे कि क्वालिटेटिव एनालिसिस अच्छा होगा तो क्वांटिटेटिव एनालिसिस अच्छा होगा और इससे किसी भी कंपनी का एनालिसिस करना इजी होगा। फिर हम इंडस्ट्री एनालिसिस स्टार्ट करेंगे और उसके बाद इकोनॉमी एनालिसिस में जाकर खत्म करेंगे। इस सीरीज को हम एडवांस सीरीज इसके लिए बोल रहे हैं क्योंकि हमने ऑलरेडी बहुत सारे लेसन्स अपलोड किए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक PDF दी रहेगी, अगर आप उसको ओपन करते हो तो ये फाइल ओपन हो जाएगी। इसमें वो सारे लेसन जो अपलोड किए हैं वो अवेलेबल है। आपको इसके सामने एक टिक मार्क दिखेगा। अभी इसमें से दूसरा टॉपिक लेते हैं जो है why should we invest, या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि why is investing important. इस टॉपिक में जो तीन एकदम छोटे लेसन्स इंक्लूड किए थे, जैसे कि इन्फ्लेशन क्या है, वेल्थ क्रिएशन क्या है, या फिर किसी इंडिविजुअल के लिए असेट और लायबिलिटीज क्या है। अगर ये सब चीजें आपको समझ आ रही है तो आपको इसके आगे टिक करना है कि ये सारी चीजें मुझे समझ में आती है। अगर नहीं आ रही है तो उस लेसन को जाकर देखो। अगर आपको इन सारे लेसन्स में जितने भी लेसन्स कवर किए हैं वो नहीं आ रहे हैं तो आपको उस पूरे कोर्स को पहले सीखना होगा।
ये पूरा 10 आवर्स का कंटेंट यूट्यूब पे ऑलरेडी अपलोड किया है, जिससे आपके बेसिक्स बहुत सही हो जाएंगे और आगे जो भी हम पढ़ेंगे वो सही से आपको समझ आएंगे। आपको किसी भी तरह का डाउट है या किसी भी तरह का इशू आता है तो इस ईमेल आईडी के ऊपर आप ईमेल कर सकते हैं या फिर हमारे सोशल हैंडल्स के ऊपर मैसेज कर सकते हो। हाई करके मैसेज नहीं करना है, आपको आपका क्वेश्चन है वो पूछना है। अगर ज़रूरत होगी तो मैं आपके लिए 1 आवर का या फिर 2 आवर्स का सेशन अरेंज करूंगा और आपके सारे डाउट्स क्लियर करूंगा। लेकिन उसके लिए आपने जो भी सीखा है वो मुझे बताना ज़रूरी है। जब आपका पूरा फाइनेंशियल मॉडल कंप्लीट हो जाएगा तो मुझे वो आप ईमेल कर सकते हैं। अभी इस चैनल के ऊपर कम लोग सब्सक्राइबर है तो 1 बाय 1 मैं आप लोगों को टाइम दे सकता हूँ। जब लोग बढ़ जाएंगे तो मैं आप लोगों के लिए उतना टाइम नहीं दे पाऊंगा, तो उस वक्त हम ऑनलाइन सेशन अरेंज करेंगे। किसी को भी कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बिंदास मैसेज कर सकते हैं, आपको बिल्कुल जज नहीं किया जाएगा और ना आपके पास से किसी भी तरह से पैसे लिए जाएंगे। जो अभी मूव करने वाले हैं और आगे का कोर्स देखने वाले वो एडवांस है और उस इंफॉर्मेशन को समझने के लिए आपको ये 10 आवर्स का नॉलेज होना ज़रूरी है। अगर आपको ये कोर्स सच में अच्छा लग रहा है और आपको वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है तो आप इस वीडियो को और इस PDF को आपके दोस्तों के साथ शेयर करो, फैमिली के साथ शेयर करो और उनको भी अवेयर करो। ऑफ कोर्स इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और पिछले वाले सारे लेसन्स और आगे आने वाले सारे लेसन्स को अच्छे से देखना होगा और सीखना होगा। अभी बहुत जल्दी जल्दी लेसन्स आने वाले हैं और पूरा कोर्स हम अच्छे से कंप्लीट करेंगे, तो अच्छे से इन्वेस्टमेंट को समझो और सही से इन्वेस्टमेंट करो। अच्छा इन्वेस्टर अलग अलग कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करके पेशेंस के साथ स्टॉक एप्रिसिएशन और डिविडेंड एंजॉय कर रहा होता है। हर महीने इन्वेस्टमेंट करता है और कुछ वक्त के बाद सिर्फ वो डिविडेंड अमाउंट के ऊपर अपने एक्सपेंसेस को चला रहा होता है। ना उसको शेयर्स बेचने की जरूरत है, ना उसको वो जो कमा रहा है उसमें से खर्चा करने की जरूरत है। दोस्तों, अपनी जिंदगी बहुत बड़ी है। एवरेज इंडियन अपनी लाइफ 68 से 70 उम्र तक जीता है और ये उम्र और बढ़ जाएगी क्योंकि अभी हेल्थ केयर सिस्टम और अच्छी होती जा रही है। तो अगर आपने हेल्थ अच्छी रखी तो वो 80 तक भी जा सकती है। नॉर्मली आफ्टर 60 के बाद एक इंसान कमाना बंद करता है और अपनी फैमिली मेंबर्स के ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है। वैसे ही हम 21 या फिर कुछ लोग 27 तक फाइनेंशियली डिपेंडेंट रहते हैं अपने पेरेंट्स के ऊपर या फिर केयर टेकर के ऊपर। तो बीच का जो भी पीरियड रहता है 27 से लेके 60 तक हम फाइनेंशियली खुद को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करते हैं और हम इनकम जनरेट करते हैं। लेकिन ये सब हमें पता होने के बावजूद हम 2-3 साल के अंदर शॉर्ट पीरियड में सब कुछ कमाने की कोशिश करते हैं। हमें वो ठहराव नजर नहीं आता है, लॉन्ग टर्म विजन डेवलप नहीं हो पाता है और बहुत कुछ शॉर्ट पीरियड में करने की कोशिश करते हैं।
हम ज़्यादातर शॉर्टकट्स लेने के बारे में सोचते हैं और जल्दी जल्दी हम इतना पैसा इकट्ठा करना चाहते हैं कि हम जल्दी रिटायर हो जाए और सब कुछ हमारे पास हो, लेकिन उस शॉर्टकट में हम बहुत पैसे लूज करते हैं जो कि हमारी फाइनेंशियल हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। हमारे पास अच्छा वेल्थ क्रिएट करने का रास्ता है। हम अच्छे से नॉलेज एक्वायर करके, अच्छे से इन्वेस्टमेंट करके step by step wealth create कर सकते हैं। हमारे पास समय है, ऐसा नहीं है कि वक्त खत्म होने वाला है। अगर वक्त खत्म हो रहा है तो भी हम फैमिली के लिए अच्छी इन्वेस्टमेंट रख के जा सकते हैं। तो दोस्तों, अभी तक इस लेसन में इतना ही। अभी हम नेक्स्ट लेसन में मिलते हैं।